देखो तो चैल मुझे आता नहीं आओ लिसा लोनी तेरी जीले से आखें मैंने तेरे नाम लिखा हाल दरते तरते तुम कहा कुछ दरते तेरी हसी ने कुछ ऐसा घजब दिल पे ढाया हेलो दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कमल सदाना के फिल्मी सफर के बारे में वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक और शेयर करें और वीडियो को एन तक जरूर देखा करें 92 में आयती इनकी पहले फिल्म बेखुदी और इस फिल्म के सारे गाने कुमार शानू ने काये थे पहला गाना था खत में तेरे नाम लिखा हाल तमाम लिखा जब नामाना दिल दीवान आएगी मेरी याद और अगला गाना था मम्मी डैडी और अगला गाना गाया था विनोध राठोर्न और अगला गाना गाया था कुमार शानू मैं काहूं तुम वही करना करने से कुछ भी नहीं तुम्हे मनजूर्न और अगला गाना गाया था विनोध राठोर्न ने कहां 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 ये बता याद तेरी आ गई फिर खोई मम्मी और अगला गाना था मुझे क्या पता तेरा घर है कहां जोड़ी मरजी तु ले चल वहां 93 में आय तीन के फिल्म रंग और इस फिल्म के सारे गाने कुमार शानू ने गाये थे पहला गाना था तुझे ना देखू तो चैन और अगला गाना था तुम्हें देखे मेरी आखें और अगला गाना था जब बिजली चली जाए और आखरी गाना था दिल चीर के देख तेरा है ही ना होगा वफा तेरी सदा तेरा पया होगा ती मह फिल्म कोई बद ना 94 में आई थी फिल्म फॉच और इस फिल्म में कुमार शानू और उदित नारायन दोने ने कमल सदाना के लिए गाना गाया था पहला गाना कुमार शानू का और दूसा गाना उदित नारायन ने गाया था और अगला गाना था सीधा साधा भोला भाला और अगला गाना गाया था उदित नारायन दोने उस दुलहन को ले जाएंगे काके से खीचे और अगला गाना कुमार शानू ने गाया था और आखरी गाना भी कुमार शानू ने गाया था नाजर ने हम को अपने लिए आ है गल से हो गए है जब ने ये सुना है 94 में आय थी इनके कोर फिल्म बाली उमर को सलाम और इस फिल्म में कुमार शानू उदित नारायन और मुहमद अजीज ने गाना गाया था और अगला गाना था बाली उमर को सलाम और अगला गाना भी कुमार शानू ने गाया था और अगला गाना मुहमद अजीज ने गाया था और आखरी गाना कुमार शानू का था 95 में आई थी फिल्म हम सब चोर हैं और इस फिल्म में कुमार शानू उदित नारायन और अबरजीद भटचारजी और दूसा गाना अबरजीद भटचारजी ने गाया था और अगला गाना बाबला का था और अगला गाना कुमार शानू ने गाया था और अगला गाना था तोता से लड़ गई और आखर गाना था तेरे मेरे प्यार का 95 में आयती फिल्म रॉक डांसर और इस फिल्म में कुमार शानू बाली ब्रहम भट और बपी लहरी ने एक एक गाना था और आखरी गाना बपी लहरी ने काया था और 96 में आयती फिल्म हम सब प्रेमी और इस फिल्म के सारे गाने कुमार शानू ने गाये थे पहला गाना था चहरा करे दिल जी बाते और दूसरा गाना था ये वादा किया हमने और अगला गाना भी कुमार शानू का था और आखरी गाना ये वाला था 97 में आयती फिल्म निरनायक और इस फिल्म में तीन गाने थे कुमार शानू ने दो गाने गाये थे पहला गाना था और दूसरा गाना था कैसा घज़ा था और अगला गाना ये वाला था और आखरी गाना कुमार शानू ने गाया था 98 में आयती फिल्म महबद और जंग और इस फिल्म में कुमार शानू उदित नाराय विनोधा आट और अभिजीद भटचार जी ने एक एक गाना गाया था पहला गाना से मुझे पास ना बुलाओ जाने मन तो वो लोगी के जाओ जाने मन सोचो तो वो कैसा आलम होगा और दूसा गाना गाया था अभिजीद भटचार जी ने और अगला गाना गाया था ओदित नाराय विनोधा जाओ बन गई एक नई दासता एसा नम चाहतों के निशा और आखरी गाना गायता विनोध राठोर ने देखो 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 कवा चैलन्स की चाल जड़ा देखो इसको सबत सिखाएंगे फर्मा को चने चबाएंगे 99 में आया थे फिल्म जाल साज और इस फिल्म में जौली मुखर जी हरी हरन कुमार शानू और अबजीर भटचार जी ने गाना गाया था और अगला गाना अबजीर भटचार जी का और आखरी गारा कुमार शान करूँ और अबजीर भटचार जी का 2000 में आये थे फिल्म काली टोपी लाल रुमाल और इस फिल्म में कुमार शानू के दो गाने थे पहला गाया था और दूसरा गाना ये वाला था की हसरत है मरने का इरदा है ना जुदा होगे मेरी जानी ये वादा है क्रोपा कुमार शाना कान भाला ये वाद लादा बिल्म काली day अगुर भी लगननलหोगे वादा टासत। किम्या वाला रुमार पाने झार जानला है